दोस्तों, प्रमेह एक ऐसा रोग है जो बहुत सारे लोगों को आजकल हो रहा है। बहुत सारे आदमियों को, औरतों को, दोनों लोगों को, लेडीज जेंट्स दोनों लोगों को हो रहा है। इसमें होता क्या है, इसमें वाइट वाइट पदार्थ निकलता है योनि से। जब योनि से या फिर लिंग से वाइट वाइट पदार्थ निकलता है, चिपचिपा पानी निकलता है। लड़के ज़्यादातर शिकायत करते हैं कि ये जे भाई हमारा सफ़ेद पानी आ रहा है, पानी आ रहा है, धातु आ रहा है, पेशाब के साथ आ रहा है। ये किसी के भी साथ आ जाए। अगर आप लेटरिन करेंगे, लेटरिन करते वक्त थोड़ा जोर लगाएंगे तब भी आ सकता है, पेशाब करते वक्त पेशाब के साथ आ सकता है। ये दोनों चीज़ें सेम चीज़ें लेडीज़ और जेंट्स को हो सकती हैं। तो लेडीज़ और जेंट्स दोनों के लिए ये नुस्खा है। अभी मैं दिखाऊंगा, पीछे रखी हुई है औषधि, तुच्छ सा नुस्खा है, बहुत तुच्छ सा। पहले बता दूं इसमें रोग क्या क्या हो सकते हैं, आपको प्रॉब्लम क्या क्या हो सकती है। अगर आपको धातु स्राव हो रहा है, अगर आपका धातु स्राव हो रहा है, आपका पा, वीर पानी की तरह निकल रहा है, झड़ रहा है, बात करते वक्त आपका वीर झड़ता है, बात करते वक्त चिपचिपा पानी आता है, चिपचिपे पानी की जिनको समस्या है, चाहे स्त्री है चाहे लड़के हैं, किसी को भी, तो इस स्थिति में आपको एक नुस्खा मैं बताऊंगा, वो यूज़ करना चाहिए। इससे एक हफ्ते के अंदर अंदर आपका चिपचिपा पानी बिल्कुल ठीक हो जाएगा और आपकी टाइमिंग जो है बहुत अच्छी हो जाएगी, वीर गाढ़ा हो जाएगा। वीर जब गाढ़ा हो जाएगा तो आपकी प्रमेह की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इस नुस्खे से बावन प्रकार के प्रमेह रोग ठीक किए जा सकते हैं। आपको ये नुस्खा ज़रूर अपनाना चाहिए, अपने घर पर ज़रूर एक बार ट्राई करना चाहिए। छोटा सा नुस्खा है। देखो दोस्तों, जिन लोगों को प्रमेह प्रमेह की समस्या हो जाती है, अगर औरतों को प्रमेह की समस्या हो गई तो उनकी फैलोपियन ट्यूब जो होती है वो लॉक हो जाती है, बंद हो जाती है, सूजन आ जाती है, बच्चेदानी पे सूजन आ जाती है, या फिर बार बार पेशाब की समस्या आती है, बार बार पेशाब के साथ वीर धातु निकलता है। आदमियों को जब समस्या हो जाती है तो उनको प्रोस्टेट की समस्या हो जाती है, प्रोस्टेट की ग्लैंड जो होती है, गांठ जो होती है वो बढ़ जाती है, जिससे बार बार पेशाब का आना या पेशाब रुक रुक कर आना या पेशाब जलन के साथ आना, ऐसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो इसको आप नॉर्मली ना लें, नॉर्मल में ना लें, इसको इसका उपचार करें। हम उपचार बताएंगे, चलिए बताते हैं, दिखाते हैं किस तरह से आप प्रमेह का उपचार कर सकते हैं, धातु स्राव का उपचार कर सकते हैं। जो पानी आपके फ़ोन करते वक्त आपके लिंग से स्राव होता है, निकलता है, उस लिंग के पानी को निकलने से रोकने के लिए एक बहुत शानदार नुस्खा मैं बताऊंगा, चलिए दिखाते हैं। दोस्तों, अगर आपको भी प्रमेह रोग की समस्या है तो आपको क्या करना है, दो चीज़ें लेनी है। एक तो शिलाजीत आपको लेना है और दूसरा आपको शहद लेना है डाबर का। डाबर का या किसी भी कंपनी का आप शहद ले सकते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम शहद इसमें मिक्स करेंगे शिलाजीत। शिलाजीत आपको कितना लेना है, दो ग्राम की मात्रा में शिलाजीत आपको चाहिए। शिलाजीत आपको कितना लेना है, शिलाजीत ये देख रहे हैं आप, शिलाजीत आपने ले लिया। अब शिलाजीत को आधी चम्मच से भी कम की मात्रा में आपको इसमें इस घोल में मिक्स करना है। सबसे पहले शिलाजीत आपको ले लिया ले लिया। ये देखो मैंने शिलाजीत ले लिया है, ठीक है। इतना शिलाजीत हमें चाहिए और एक चम्मच की मात्रा में हमको शहद चाहिए। चलिए शहद भी एक चम्मच की मात्रा में ले लेते हैं। ये शहद भी हमने एक चम्मच की मात्रा में ले लिया है। अब दोस्तों अगला स्टेप क्या है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। अगला स्टेप है इस औषधि को घोलना। इसको देख लो, इस तरह से मिक्स किया जाएगा शिलाजीत और शहद, इन दोनों चीज़ों को इस प्रकार से मिक्स करेंगे, खूब घोटेंगे, इतना घोटेंगे, इतना घोटेंगे, इतना घोटेंगे ताकि इसमें एक दिल हो जाए। ये जो औषधि हैं शिलाजीत और शहद, ये दोनों चीज़ें एकजुट हो जाएं, एक ही तरह की दिखने लगें, तब जाके इसको रोकना है। दोस्तों इसका जो फ़ायदा है वो बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदा है। इसको कभी भी कभी भी आप ले सकते हैं। आपको सुबह भी खाली पेट ले सकते हैं, आप रात को सोते समय भी ले सकते हैं, दोपहर को भी ले सकते हैं। एक बार नहीं तो दो बार आप इसको ज़रूर ले सकते हैं। सुबह शाम, एक सुबह शाम ले लो। सुबह शाम लेने से जल्दी आपको लाभ मिल जाएगा। देख सकते हैं ये शिलाजीत और शहद दोनों मिक्स हो चुके हैं, एक, एक दिल हो चुके हैं। अब हमको क्या करना है, अब हमें इसको डायरेक्ट ही चम्मच में करके और खा जाना है। इसको खाने से आपके प्रमेह रोग की समस्या दूर हो जाएगी। किसी भी प्रकार का प्रमेह है वो आपका बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। आपका वीर्य पानी की तरह हो गया है, वीर्य पतला हो गया है, मसाने में गर्मी आ गई है। लेडीज़ों को आ, पानी की समस्या रहती है, सफ़ेद पानी की समस्या रहती है, उस स्थिति में ये घोल जो है, ये जो पेस्ट है, ये अगर आप यूज़ कर लेंगे, खा लेंगे तो आपकी सारी समस्याएं ठीक हो जाएंगी। चाहे लेडीज़ हो चाहे जेंट्स हो, प्रमेह रोग की समस्या ठीक हो जाएगी, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं रहेगी। ये बहुत ही शानदार और घरेलू नुस्खा है। अगर आप इसे यूज़ कर लेंगे तो आपकी जो धातु रोग है, पतलापन है धातु का, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा।